Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो सेशन में हम Pradhan Mantri Garib KalyanAnnaYojana पर चर्चा करेंगे। इससे पहले स्वामित्व और एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, ये दोनों स्कीम्स कवर कर ली गई हैं। दोनों ही वीडियोस का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही इस सेशन को शुरू करने से पहले गाइस आप सभी को बताना चाहूँगा कि आप हमारी वन ईयर की मेंबरशिप अवेल कर सकते हैं, जिसके अंतर्गत आपको चैनल पर अपलोड होने वाली current affairs video PDF format में मिल जाएगी। इसके लिए आप टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे कर सकते हैं और ये मेंबरशिप आपकी एक साल के लिए वैलिड रहेगी। इसमें आपको daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ के साथ साथ जो भी टॉपिक वाइज हम करंट अफेयर्स वीडियोस बनाते हैं, जैसे कि appointments, obituaries, days and themes, इन सभी की पीडीएफ भी आपको इसमें प्रोवाइड कराई जाती है। तो मेंबरशिप पाने का लिंक आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। कोई भी आपकी क्वेरी हो, कुछ भी पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। स्कीम का नाम है Pradhan Mantri Garib KalyanAnnaYojana। देखिए, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय, जिसे हम इंग्लिश में कहेंगे ministry of consumer affairs, food and public distribution, तो इसके तहत खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग यानी department of food and public distribution ने तीन महीने यानी अप्रैल, मई और जून 2020 की अवधि के लिए Pradhan Mantri Garib KalyanAnnaYojana का कार्यान्वयन शुरू किया था, जिसे दूसरे चरण के तहत नवंबर 2020 तक बढ़ा दिया गया। यह योजना 26 मार्च 2020 को 1.70 लाख करोड़ की लागत से शुरू की गई थी। इस विशेष योजना के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 यानी नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013, जिसे आप शॉर्ट में एनएफएसए भी बोलते हैं, अर्थात अंत्योदय अन्न योजना और प्राथमिकता वाले परिवारों की दोनों श्रेणियों के तहत कवर किए गए लगभग इक्यासी करोड़ एनएफएसए लाभार्थियों को 5 किलोग्राम प्रति व्यक्ति प्रति माह मुफ्त खाद्यान्न यानी चावल और गेहूं तथा 1 किलोग्राम मुफ्त दाल का अतिरिक्त कोटा प्रदान किया जा रहा है। देखिए, जो ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 है यानी एनएफएसए, तो इसके तहत पहले से जो राशन दिया जाता है उसके अतिरिक्त राशन इस योजना के तहत दिया जा रहा है, वो भी बिल्कुल मुफ्त। अब केंद्र सरकार ने Pradhan Mantri Garib KalyanAnnaYojana चरण 3 के तहत 5 किलोग्राम प्रति व्यक्ति प्रति माह निःशुल्क की दर से अतिरिक्त खाद्यान्न यानी चावल और गेहूं के आवंटन को 2 महीने अर्थात मई से जून 2021 की एक और अवधि के लिए मंजूरी दे दी है और इसीलिए ये स्कीम हाल ही में चर्चा में है। साथ ही इस चरण 3 में 1 किलोग्राम मुफ्त दाल आवंटित करने का प्रावधान शामिल नहीं है। तो ये इसमें आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस बार जो ये एक्सटेंड की गई है मई से जून 2021 के लिए, इसमें केवल चावल और गेहूं ही दिए जा रहे हैं। 5 किलोग्राम अतिरिक्त चावल और गेहूं ही इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जा रहे हैं। इस बार इसमें मुफ्त दाल नहीं दी जा रही है।
जान लेते हैं नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बारे में, यानी एन एफ एस ए। तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम यानी national food security act Bharat सरकार द्वारा 2013 में पेश किया गया था। इसमें ग्रामीण आबादी के 75% तक और सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की शहरी आबादी के 50% तक सब्सिडी वाले खाद्यान्न के कवरेज का प्रावधान है। इस अधिनियम के अंतर्गत आने वाला प्रत्येक परिवार प्रति व्यक्ति प्रति माह कुल 5 किलोग्राम खाद्यान्न का हकदार होगा। अंत्योदय अन्न योजना के तहत आने वाले परिवार प्रति माह 35 किलोग्राम खाद्यान्न के हकदार होंगे। इसके तहत पात्र व्यक्तियों को चावल, गेहूं और मोटे अनाज क्रमशः 3, 2 और 1 रुपये प्रति किलोग्राम के मूल्य पर उपलब्ध कराए जाते हैं। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये स्कीम काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और ये है आज के लिए आपका असाइनमेंट क्वेश्चन, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। Who is the union minister for consumer affairs, food and public distribution? केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री कौन है? तो कमेंट बॉक्स में कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप इसका आंसर जरूर करें। और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। तो सिंपली आप टेलीग्राम ओपन कीजिए, वहाँ पर Current Affairs Funda अगर आप सर्च करेंगे तो हमारा चैनल मिल जाएगा आपको। 21,000 के आसपास फॉलोवर्स हैं। इसमें क्या रहता है, जो भी हम डेली Current Affairs, अ, एमसीक्यूज आपके लिए लाते हैं वीडियोज़ के रूप में, तो उनको हम यहाँ पर पोल्स कंडक्ट करते हैं, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस होती रहती है। साथ ही कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक नहीं आ पाता है, तो हम उसका अपडेट आपको टेलीग्राम पर देते हैं। तो इसलिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लें। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Okay, thank you guys.